हेलो दोस्तों आज मैं फिर से एक नहीं टॉपिक पर आज बोलने वाला हूं आज बेसिक फिटनेस कुछ एक्ससाइस मैं बोलने वाला हूं जो हम लोग घर बैटे कर सकते हैं फिटनेस अचीव करने के लिए क्योंकि आज कल के डेट में हम लोग सभी बहुत बीजी होते हैं हम लोग का पढ़ाई का प्रेसर रहता है उसके लिए हम लोग जा नहीं पाता है बाहर एक्स्ट्रा फिटनेस के लिए फिर हम लोग का जॉब का प्रेसर रहता है फिर घर में ब अजाल की मान्सिखsti थिने और हम और जादा अपने काम पर फोकस कर पाएंगे तो हेलो दोस्तों गोगरेक और मेरा यूट्व का पूर्य सब्सक्राइब प्र का ड wzglी नाम है कि झाल दानी चीनल को प्लीज उवर चनल को देखते हैं उन दोस्तों हम आज exercise शुरू करते हैं कि कई से 10 exercise करके हम लोग अपने body fitness को maintain कर पाएंगे घर बैठे कहीं जाने के जिन स्ट्राइक करना या पार्क में जाने के लिए जिसके पास time नहीं होता है जिसके पास time नहीं होता है तो सबसे पहला है warm-up जो मैंने पेछले दिन भी बोला करने के बाद हम लोग आएंगे first exercise जो है high jump high jump से हम लोग की जो body की flexibility है वो सबसे ज्यादा इंप्रूव होती है और हम लोग के जो leg muscles है पूरा body का जो muscle से वो पूरा छूड़ जाता है and it becomes flexible और उससे ultimate जो blood flow होता है body में वो बढ़िया हो जाता है उसके वएसे चेरे पे रॉन फिर फूर मेक्सियोर जब आप जब नीचे उतर रहे हैं तो आप अपने टो के उपर उतर रहे हैं और body हलका ऐसे वान हलका body को हलका रखिएगा ऐसे आपको कम से कम 20 times करना है जो लोग नए हैं और जो लोग थोड़ा अच्छा और कर पाएंगे अपने potential के हिजाब से तो व साथा potential वाले हैं वो थर्टी करके मारेंगे टू सेंस पहले 20 मार लेंगे उसके बाद 10 seconds ब्रेक फिर 10 मारेंगे यह हो गया अब हम लोग क्या करेंगे यह पहला exercise था number one हो है high jump number two leg hopping अपने ही जगह पे ऐसे ऐसे धीरे-धीरे सुनू करना है टो के उपर गाईस मैं बार बार इसको तुमको कम से कम जो बिगिनर से हैं उसको 10 seconds करना है फास्ट लेको फास्ट इससे तुम्हारा कप मसल जो है वह बहतर बनेगी और तुम्हारा जो flexibility है lower body जो मैंने पिछले दिन मी बोरा था उसका conditioning बहुत बढ़ी हुआ हुआ तो बिगिनर्स के लिए यह 10 seconds ऐसे करना है जो लोग का potential ज्यादा है वो लोग उसको 20 seconds कर देंगे टू सेट्स करके तो यह था leg hoppings at a similar place यह था हम लोग का दूसरा exercise number three exercise जब हम लोग करेंगे उसके बीच में 10 seconds का gap रहेगा मैं फिर से बदा रहा हुँ दोस्तो लेग hopping के एक leg hopping जो 10 यह 20 seconds से करोगे उसके बाद 5 seconds का rest फिर करोगे फिर 10 seconds का rest number three now touch your knee to your chest जो लोग रहे हो वो लोग को इतना उपर पच नहीं होगा इसी लिए मैंने क्या किया है कि तुम लोग इतना करोगे यह कुमर अपने हिप के लेवल में वान तुरी थोड़ा बेंट बेंट और टो के उपर ही उतरना है यह यादर नहीं से कप मसल टाइट होगा सीन ये टायट होगा और फ्रॉंटल भी टाइट होती है यह फ्रोंटल था है और साइट तो ओन जो लोग नहे हो टू और जो लोग और ज्यादप 네हा है गराग तो ऐसे तुम लोग को जो लोग बिगीनर्स है जो लोग का उतना फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है नॉर्मल बंदे वह वान ये टू आप लोग ऐसे करेंगे जो लोग थोड़ा ज्यादा अच्छा कर पाऊगे अपने पुटेंजिल के हिसाप से वो लोग आप लोग क्या करेंग तुम से टाच इसको 20 टाइम्स करना है तुशेट्स हर सेट में 20 करके मारनी है 20 रिपीटेसंज उसके बाद 10 सेकेंड का ब्रेक फिर 20 माननी है फिर 20 सेकेंड का ब्रेक फिर हम लोग भी चलेंगे फ़ूर्थ एक्सराइज का नाम है जंपिंग स्कॉार्ड नॉर्मल जो हम ल तो सबसे पहले मेक्सियो कि तुम्हारा पैर के बीच में वन सोल्डर गाप है लेक जो है सामने के वह नाइटी डिग्री रहेंगे गाइस स्ट्रेट ऐसा मुड़ा वानी स्ट्रेट वन सोल्डर गैप नाउ हैंस बेंडो हेड वान टो के ऊपर अब जो लोग थोड़ा हेबी वेट के बंदे हैं आप लोग क्या करेंगे कि वान कि पूरा नहीं जुगना है लेकिन जो बैक हैप का वह स्ट्रेट वान फिर कुदो टू पहले जब फिर स्कॉर्ट वान टू इतना ही ज्यादा नहीं पहले दिन पे ज्यादा नहीं करिएगा नहीं तो कमर में दर्थ करेगा तो इसलिए वान टू थ्री और जो लोग थोड़ा ज्यादा अच्छा कर पाऊगे गाइस तो वान आप लोग ऐसे पूरा बैठना है टू पूरा टो के उपर आउप और याद रगना नीज आप लोग का आउटवर्ट रहेगा यह आउटव फिफ एक्सराइज उसका नाम है प्रिस को सिड़ा तो सबसे पहले हमको क्या करना है अपने पहले पर से लेट जानी है टेन सेगेंड ग्याप रहेगा हर एक एक्सराइज के बीच में जब आप दूसरे एक्सराइज करने वाले हैं अब हम लोग आएंगे प्रिस क्रॉस जब आप ह्सी जातुर जाता जातबाँ राइज तो आपका जब लेफ्ट आप फिर राइज से बाददेंगे भीट गान कि प्रिसं ब्रतव द्ली टरह तो आपका उठार देंगें। जब आपका भाया पैर आएगा तो आपको अपना ़ोग जो 40 जो लोग 15 ऐसे चुछ उसको बढ़ाते रहे हैं इसको दो सेट्स मानने हैं हर एक सेट में एक लिस्ट पंद्रा मारने हैं नाव कमिंग पूदा सिक्स्ट एक्सराइज उसका नाम है साइट लेक रेजस्स ऐसे आपका पैर जोइंट हो जाएगा अब वान इसे साइट यह पैर स्ट्रेट रहेगा नह और कमर ऐसे वान फिर टू यह बेली फैट नहीं यह साइट इसके पैट के लिए है ताकि आप लोगा एक्स्ट्रा जो फैट साइड में हो जाता है हम लोग का जम जाता है की आम लोगा वाक्स की डूर के बड़े से ईक हम लोग टाइम नहीं देपाते हैं तो यह उसको काट करने में मदद करें कि 1 फिर 2 यह इसमें प्रेसर गिरेगा फिर 3 याद रखिए नीज श्रेट और आपका हाथ पीछे रहेगा फिर 4 अगर जो लोग नहें हैं वो लोग किसी चीज को पकड़ सकते हैं यहां पर या किसी बंदे को खड़ा कर दिये उससा पैर पकड़ लिया वा जो लोग और अच्छा थोड़ा इंटरमीडियेट पर जाएंगे वो लोग अटलिस्ट 15 करके मारेंगे हर सेट में एटलिस्ट 10 और जो थोड़ा अच्छा करेंगे वह 15 ऐसे आपको दो सेट मारने टू सेट इसके बाद हम लोग हम लोग अपना सेवंथ एक्सरसाइस पाए ऐसे हाथ को एक-Solder में रह से मता सवचा ऐसे वान सोड़ा ऐसे वानसोलडे पैर को ऐसे थोड़ा अलग करते मैं अब जोएन अब वान अबका को एलबो और नी एक साथा के टॉच होगा सफिर जाएगा फिर टू यह По टू इसको बहनें शुआं तूश को गरते कि इस्ट सब्सक्राइब करेंगे याद रखिए कि आपका जो एलपो और यह बाहर नहीं रहेगा इनवर्ड वान फिर टू फिर वही पर चल जाएगा जहां से आ सब्सक्राइब करेंगे अब हम लोग आएंगे हम लोग के एक्सराइज पर जिसका नाम है क्लापी पुसप्स हाथ में वहीं से वन शोल्डर घ्याप रहेगा पैर इसमें जॉइंट रहेंगे गाई जैसे स्पाडर्मन में अलग थे इसमें जॉइंट रहेंगे तो पहले वान टू यह फिर डाउन ठीज फो फाइज सामने देखना है श्रावन तो याद रखना है कि यह सिर्फ वही लोग करेंगे जिनका body weight कम है या जो थोड़ा fitness enthusiast है जो लोग नए नहीं सीख रहे हैं वो लोग सामने एक तक्या को रख देंगे ऐसे और फिर ऐसे वहान अगर आप गिर भी गए तो तक्या में गिरेंगे इससे आपको चिन में नहीं लगेगी लेकिन अगर आप बिगिनर है और आपको आदत नहीं है तो आप जब clapping करेंगे अगर नहीं कर बायत हो चिन में लग सकती है तो यह ध्यान में रखनी है कि जब नए करेंगे नए सुरुवात करेंगे तो इसको क्या करना है आपको एक सामने तक्या रखके करना है अब हम लोग आएंगे हम लोग के 9th exercise पे जो है आठक्या है है करें है तो यह सुअर्ड आए एक सुअर्डर इसको बहते हैं 60 सुल्ड़र के गएप दोनों प्रेग सबस्गिशब और इसको फोर्ड करना है ऐसा आपको नहें हैं वह कम बैठी और थोड़ा जादा पुटेंशियल वाले हैं आप लोग थोड़ा इतना बैठी और याद रखेगा यह पैर जो है यह स्ट्रेट रहेगा नी जो है वह आउट वर रहेंगी और हाथ को ऐसे रखना है हैं स्ट्रेट अब इसको आपको 30 सेगेंड करना है 30 सेगेंड जाब करेंगे धीरे-धी और धीरे-धीरे छोड़ेंगे नाक से सांस लेंगे नाक सही छोड़ेंगे इसको जापनीज में बोलता है नाग हो अब ऑद तो ऐसे हैं आपको रासंटे सेगेंड रखना है फिस्ट टाइट रहेगा लेक्स 90 डिगरी नीस आउटवर्ड एसे आपको 30 सेगेंड रखना है 30 सेकेंड रखने के बाद थोड़ा भात को one two three again opposite one two three यह करने के बाद फिर से पांच मिट रेस्ट पांच सेकंड रेस्ट रेने के बाद फिर से आप करेंगे 30 सेकंड का और एक सिट यह भी आपको दो सिट करनी पड़ेगी हर एक से 30 सेकंड के रहेंगे आप लोग बहुत अच्छा कर पाएंगे घर में रहेंगे आप लोग को बाहर जाने की जरुद नहीं है वह हैंस डाउन देखिए ओसे सेम वन सोल्ड गैप रहेगा हाथ दोनों हाथ के बीच में लेक को जॉइंट रखिए और यह डाउन इतना ही चस्ट जबिन में टच नहीं होगा काई इतना ही डाउन आप ऐसे हेड अप रहेगा सामने के तरब दखेंगे चेस्ट और पेड्ग जो हेवह हवा में रहेगा और हैंड जो इसा नी रहेगा इन वार्ड ऐसे और आपको एट-lease 10 seconds hold करना है यह जैसे जैसे आपका फिट्थ लेगा इसका भी टाइमिंग बड़ा दिए टेंग जैसे करकर के आप थोड़ा थोड़ा वान इनिट मैं आप पहुच पाएंगे तो यह बहुत बढ़िया होगा तो आज मैंना हाला की दिखा दिया है दस ऐसे एक्सराइज जो आप घर बेटे भी कर सकते हैं नाव लास्ट हर कुछ एक्सराइज करने से पहले क्या करना पड़ता है वह है वाम अप जिन लोग को पता नहीं है कैसे किया जाएगा प्रॉपली वह मेरा पिछला वीडियो देखिए इस मेरे यूट्यूब चानल से अब एक्सराइज के पाद हमेरे था अब पोशिस कीजिए कि वान फिर्टू अब एट लिस्ट टू मिनिट्स का सबसे पहले आप अपना मोबाइल को इदर रखिए और टू मिन्स का उसमें टाइमर लगा के मेडिटेट जिनका पैर ऐसा नहीं होता है वह पैर को नोर्मल ही रखेंगे ऐसे ओर आसे करेंगे है आप उत्लेस्स टूमेड अब इसससे क्या होगा लगा यहां टाइमर का तक होगा फिर अगये फी साथ होगा कि आप जब मेडिटेशन कर रहे हैं आपको बोड़ी है वह बहुत बढ़िया तरीके से आपके माइंड के साथ कूपरेट कर पाएगा और आपका माइंड और बोड़ी जब एकसाथ हो जाएंगे तो आपका फिटनेस ऑटोमेटिकली स्पीडिली ग्रोव करेंगा तो आ मेरे चैनल को बेल बटन दवाएए और भी अच्छे वीडियो पाने के लिए आप इस चैनल को देखते रहे हैं और आज के लिए बस इतना ही शुक्रिया दोस्तों नमस्ते